H A L ने अपना recruitment notification जारी कर दिया है और यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी अवेलेबल है। अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे बहुत बढ़िया स्टाइपेंड भी आपको मिलने वाला है और डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है। तो क्या है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आपने लास्ट कुछ वीडियो को बहुत बढ़िया रिस्पांस दिया, I hope same response आप इस वीडियो को भी दोगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक का टारगेट रखते हैं हंड्रेड लाइक्स, तो जल्दी जाके इस वीडियो को लाइक कीजिए और ट्वेंटी फोर आवर्स में हंड्रेड लाइक कंप्लीट कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अगर आप गेट और E S C twenty twenty three के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए अनअकैडमी लेके आ रही है गेट और E S C twenty twenty three new batches. ये जो बैचेस है वो कंप्यूटर I T के लिए, Civil के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और Mechanical के लिए होने वाले हैं। यहाँ पे जो बैचेस में सिखाने वाले एजुकेटर आप स्क्रीन पे देख सकते हो, जिनसे आप बहुत बढ़िया कोचिंग ले सकते हो। इन सभी को पंद्रह साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है, तो आपको बहुत बढ़िया गाइड किया जाएगा कि पर्टिकुलर क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, क्या क्या चीज़ों पे आपको ध्यान देना है, सभी चीज़ें आपको बहुत अच्छी तरह से समझाई जाएगी। और ये जो बैच है वो फर्स्ट दिसंबर से शुरू हो चुका है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप अभी भी इसमें एनरोलमेंट कर सकते हो, कोई बात नहीं है, जो भी सेशन मिस हो गए वो आपको रिकॉर्डेड मिल जाएंगे जिसका आप फ़ायदा उठा सकते हो। तो इस बैचेस में एनरोलमेंट करने का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट ज़रूर करना। और एनरोलमेंट करते समय आपको कोड यूज़ करना है जो कि है नोक्यूलेटर K N O W C L A T R, जिससे बैचेस के एनरोलमेंट पे आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी बात करते हैं एच एल ने जो recruitment नोटिफिकेशन जारी किया है उसके बारे में। तो क्या है नोटिफिकेशन, उसके बारे में बात करते हैं। तो नोटिफिकेशन के बारे में बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मैंने पहले ही कहा था कि यहाँ पे ग्रेजुएट एंड डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए वैकेंसी अवेलेबल है। ये जो नोटिफिकेशन है वो दो दिसंबर को अनाउंस कर दिया है और यहाँ पे जो लोकेशन है वो लखनऊ लोकेशन के लिए होने वाली है सभी चीज़ें। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कौन कौन इसके एलिजिबल है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो अगर आपने डिग्री की है, मतलब बी बी टेक किया है मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से, Civil से, कंप्यूटर साइंस से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। I T वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और आप ट्वेंटी नाइनटीन, ट्वेंटी ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में पास आउट हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाले अप्लाई नहीं कर सकते और ट्वेंटी एटीन से पहले जो भी पास आउट हुए वो भी यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। नेक्स्ट जो एलिजिबल है उनके बारे में बात करते हैं, डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स। सो अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से, Civil से, इंस्ट्रूमेंटेशन से, कंप्यूटर साइंस और I T से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आपके लिए भी सेम चीज़ है, आपने टू थाउजेंड नाइनटीन में आपका डिप्लोमा कंप्लीट किया होना चाहिए या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी में या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। जिनका रिजल्ट पेंडिंग है या फिर जिनका रिजल्ट टू थाउजेंड नाइनटीन से पहले आया है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। अभी बात करते हैं एज लिमिट की। तो एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो छब्बीस ईयर्स होने वाली है और यहाँ पे S C S T candidate के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन और ओ बी सी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन होने वाला है।
यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में भी डिटेल में चीज़ें दी गई है। तो आप सभी को पता है अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करने के लिए M H R D NATS के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आपको रजिस्टर करना पड़ता है और वहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हो। तो इसके लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट जो है वो अठारह दिसंबर होने वाला है, मतलब चार दिसंबर से लेके अठारह दिसंबर तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो है सिलेक्शन क्राइटेरिया। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो डिग्री और डिप्लोमा के लिए दोनों के लिए डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है। कोई इंटरव्यू नहीं है, कोई एग्जाम नहीं होने वाली, कोई एप्लीकेशन फ़ी भी यहाँ पे नहीं है। बट यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन है वो आपके बीटेक के मार्क्स पे या फिर डिप्लोमा के मार्क्स पे सिलेक्शन होने वाला है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ और आपको अप्रेंटिसशिप प्रोवाइड की जाएगी। तो इससे बहुत सारी अच्छी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। अगर आप इंटरेस्ट हो तो डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई करना। तो इस नोटिफिकेशन का लिंक और एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।